Hello everyone, welcome to MVK ACADEMY. आज हम मैनेजमेंट के तहत अपनी तीसरी क्लास लेके आए हैं और जिसमें हम देखेंगे आज प्रबंधन की प्रकृति। इसके पहले हमने दो क्लास देख चुके थे, ठीक है। आज ही हमारी तीसरी क्लास होंगी, थोड़ी सी ज्यादा बड़ी होंगी, ठीक है, जिसमें हमने थोड़ा सा मतलब जो प्रबंधन का जो नेचर है, मैनेजमेंट का जो नेचर है, उसे अच्छे से समझने की कोशिश की है, ठीक है। आइए लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। हम देखते हैं आज प्रबंध की प्रकृति, मैनेजमेंट का नेचर क्या होता है, ठीक है, कि मैनेजमेंट एक कला तो नहीं है। अब देखो कला क्या होती है, समझने का अर्थ है, जैसे यहाँ लिखा पहले पढ़ लेता हूं मैं, उसके बाद आपको समझा के देता हूं। कला का अर्थ आमतौर पर यह समझा जाता है ज्ञान या हुनर की समीक्षाओं की प्राप्ति के लिए बाकायदा एक तरकीब में प्रयोग किए जाए। इसमें खास वस्तुओं को खास ढंग से करना और यह बताना कि उद्देश्य कैसे प्राप्त किया जाए शामिल है। कला का कार्य परिणामों की प्राप्ति के लिए जानबूझकर करने प्रयत्नों में परिवर्तन करना शामिल है। हर कला व्यवहारिक होती है और इसका संबंध होता है सृजन के साथ, ठीक है। आपको ये कुछ समझ में आया नहीं होगा, मैं आपको समझा के बताता हूँ। देखो कला क्या है, कला को समझने के लिए आप मानो ये व्यक्ति है। कला क्या होती है, किसी भी व्यक्ति के अंदर का हुनर। कला क्या होती है कि किसी भी व्यक्ति के अंदर का हुनर, और उस हुनर के वजह से, उस हुनर के वजह से जो वह अपनी अभिव्यक्ति, जो अंदर का जो गुण है, वह बाहर निकालकर वह अभिव्यक्ति प्रदर्शित करता है, ठीक है। अब मान लो वह अंदर का जो हुनर है, वह अंदर की अभिव्यक्ति या चित्रकला हो सकती है, या उसकी नृत्य कला हो सकती है, ड्राइविंग हो सकती है, पढ़ाई करने की प्रति रुचि हो सकती है, या एक प्रकार से प्रबंधन करने की रुचि हो सकती है, ठीक है। अब प्रबंधन क्या होता है, अब प्रबंधन तो कोई सीख के आता नहीं है, ठीक है। प्रबंधन कोई सीख के आता है क्या? नहीं। लेकिन वह जिस प्रकार से एक कंपनी में या एक पढ़ाई करने वाला स्टूडेंट अपने सब्जेक्ट को, देखो कंपनी की बात छोड़ो, आप अपनी खुद की बात लो। आप पढ़ाई कर रहे हो, जैसे मान लो पटवारी की तैयारी कर रहे हो, आपको आठ सब्जेक्ट है। कितने सब्जेक्ट है आपको? आठ टोटल सब्जेक्ट है। अभी आठ सब्जेक्ट में कितने सब्जेक्ट है, मान लो ये आठ सब्जेक्ट है आपकी, ठीक है। अभी आठ सब्जेक्ट में आपको पता है कि मुझे कौन सा पहले करना है, कौन सा दूसरा करना है, कब तीसरा करना है, कौन सा कितना करना है, कितना वेटेज है, अब कब कब करना है, किस रूप में करना है, यह सब चीजें, यह सब चीजें आपने कहीं सीखी है? नहीं सीखी। आपने कहीं क्लास लगाई थी? नहीं। मुझे कौन सा पढ़ना है सब्जेक्ट, कब पढ़ना है, किस प्रकार से पढ़ना है, यह, यह सीखने के लिए आप किसी के पास गए थे? नहीं गए थे, बिल्कुल नहीं गए थे। तो यह आया कहाँ से? यह अंदर से ही आया। यह आपके अंदर की अभिव्यक्ति है जो आपको यह सिखाती है। तो इसलिए कहा गया कि प्रबंधन की प्रकृति क्या है, यह कलात्मक है।
ठीक है, अब यह है कि नहीं है यह हम आगे पता लग जाएगा कि कला है कि विज्ञान है। विज्ञान मतलब साइंस। अब साइंस में क्या होता है, विज्ञान मतलब क्या होता है? देखो, दो ही प्रश्न उठते हैं कि क्या प्रबंधन कला है, ठीक है, या विज्ञान है। क्या है? प्रबंधन कला है या विज्ञान है, ठीक है, दो ही प्रश्न उठते हैं। अब देखो, कला मतलब क्या? वह जो आपके अंदर से ही बाहर आए अभिव्यक्ति, ठीक है, और आपसे जन्मजात हो सकती है या कहीं कहीं सीखते नहीं आप इस चीज को। विज्ञान क्या? जो तर्क की कसौटी पर खरा उतरे। तर्क की कसौटी मतलब क्या? प्रायोगिक तौर पर आप उसको चेक करते हो, ठीक है। विज्ञान क्या होता है? साइंस, तर्क की कसौटी पर खरा उतरना, ठीक है। तो आज यही सीखेंगे कि प्रबंधन जो है कला है कि प्रबंधन की विज्ञान है करके, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अब कला के लिए क्या क्या होना चाहिए यह डिपेंड करता है। तो कला के लिए यह सब चीजें होती है। प्रबंधन करने की जो कला होती है व्यक्ति में, उसमें व्यक्ति के पास व्यक्तिगत हुनर होना चाहिए, उसको व्यवहारिक ज्ञान होना चाहिए, उसका परिणाममुखी पहुंच होना चाहिए, निरंतर अभ्यास करते रहना चाहिए और सृजनता रहनी चाहिए, ठीक है। इनको हम एक देखेंगे एक एक करके, लेकिन यहाँ आपको मैं हल्का सा बता देता हूँ। व्यक्तिगत हुनर मतलब क्या? अब उस व्यक्ति के पास उसका हुनर रहेगा तभी वो सोच पाएगा ना कि किस प्रकार से उसको मैनेजमेंट करना है, किस प्रकार से अधीक्षण करना है, किस प्रकार से नियंत्रण करना है, समन्वयन करना है, संयोजन करना है, ठीक है। व्यवहारिक ज्ञान होना चाहिए उसको, उन चीजों के बारे में पता होना चाहिए। ऐसा नहीं, अब मान लो, देखो सिंपल सी बात है, यह आपका मैथ का सब्जेक्ट है, यह इंग्लिश है, ठीक है, यह साइंस है और यह एमपीजी के है, ठीक है। आपको यही नहीं पता कि कौन सा सब्जेक्ट कितना वेटेज है, आपकी कितनी पकड़ है, ठीक है, कितना टफ है, कितना इजी है, तो आप इन सब्जेक्ट का मैनेजमेंट बेहतर तरीके से नहीं कर पाओगे कभी भी, ठीक है। आपको पहले तो हुनर होना चाहिए मैनेजमेंट करने का, दूसरी चीज आपको व्यवहारिक ज्ञान भी होना चाहिए, तीसरी चीज परिणाममुखी पहुंच, आपका ऐसा ज्ञान होना चाहिए कि इनका रिजल्ट जो निकले, आप इस पे जो वर्क करें उसका रिजल्ट आपका पॉजिटिव निकले, ठीक है ना। चौथी, अब यह सब चीजें कब होगी? या निरंतर अभ्यास से होगी, ठीक है। और पांचवा क्या है? सृजनता। यह सब इसकी प्लानिंग एक प्रॉपर तरीके से करना पड़ेगा आपको, ठीक है। यहाँ तो कोई दिक्कत, चलो आगे बढ़ते हैं, देखते हैं प्रबंधन की प्रकृति, ठीक है। प्रबंधन की प्रकृति में हम देख रहे हैं प्रबंधन कला है कि नहीं है करके। तो पहला देखेंगे व्यक्तिगत हुनर। इन अर्थों में प्रबंधन एक कला है कि कारोबार के उद्देश्य की प्राप्ति के लिए बहुत सी समस्याओं को सुलझाने के लिए अपने ज्ञान का हुनर का प्रयोग करना पड़ता है। प्रबंधक इच्छा के अनुसार फलों को प्राप्त करने के लिए लोगों के साथ कार्य करने की एक कला है। बहुत सारी कलाओं की तरह प्रबंधन व्यक्तिगत हो जाता है, क्योंकि हर प्रबंधक को कार्य करने के लिए व्यक्तिगत ढंगों का प्रयोग करना पड़ता है। यही कारण है कि प्रबंधकों की तकनीक योग्यता चाहे एक जैसी हो, और पर उनकी कारगुजारी में बड़ा अंतर हो जाता है। देखो, कोई डिफिकल्ट नहीं है, सिंपल सी बात है कि कोई भी कारोबार करने के उद्देश्य के लिए, ठीक है, अब मान लो, ठीक है, उस कारोबार में बहुत सारी प्रॉब्लम आती है, ठीक है, मान लो कि एक फैक्ट्री है, यह अब इसमें वर्कर की आवश्यकता है, ठीक है, मशीनों की आवश्यकता है, ठीक है, उसका प्रोडक्शन नहीं बढ़ रहा है। अगर आप प्रॉपरली इन समस्याओं का समाधान निकाल रहे हो अपने हुनर के द्वारा, ठीक है, निकालते हो ना, निकालते हो कि नहीं निकालते हो? अब हम कंपनी को छोड़ देते हैं, हमारे घर की बात करते हैं, हमारे घर पर कोई प्रॉब्लम आती है तो उसका सॉल्यूशन निकालते हैं ना, या पढ़ाई के मामले में प्रॉब्लम आती है सॉल्यूशन निकालते हैं ना। तो एक दृष्टि से प्रबंधन क्या है, कला है। मतलब प्रबंधन व्यक्तिगत हुनर पे डिपेंड करता है, तो प्रबंधन कला है, ठीक है। दूसरा देखते हैं व्यवहारिक ज्ञान। कला में व्यवहारिक ज्ञान होता है, होना चाहिए कि नहीं? मैंने पहले ही कहा ना, अगर आपकी कला है तो उसमें आपको व्यवहारिक ज्ञान होना चाहिए। इसका संबंध ज्ञान के प्रयोग के साथ होता है। प्रबंधन का मतलब केवल इस, इसके अर्थ समझना ही नहीं, बल्कि ज्ञान का प्रयोग करना है, जिसके साथ यह अधिक प्रभावशाली और लाभदायक हो सकती है। जिस प्रकार एक व्यक्ति संगीत के सब राग जानता हुआ भी रागी नहीं कहा जा सकता, तब तक वह, जब तक कि वह वाद्य यंत्र न बजा सके, ठीक उसी प्रकार प्रबंधन के सारे नियम और आदर्श याद करके भी प्रबंधक नहीं कह सकते। अब मान लो, अब देखो, यह व्यक्ति एक ए है, इसको समझने के लिए बता रहा हूँ मैं, यह व्यक्ति एक ए है, यह व्यक्ति बी है, ठीक है, है। अब इस व्यक्ति ने भी एमबीए किया है, ठीक है, और इस व्यक्ति ने एक कॉमन ग्रेजुएशन किया है, ठीक है, इसने कॉमन ग्रेजुएशन किया है, ठीक है। अब मान लो इसने एमबीए किया, लेकिन इसको पता है कि मैनेजमेंट कैसे करते हैं, क्या करते हैं, लेकिन इसको व्यवहारिक ज्ञान नहीं है, तो ये प्रॉपर तरीके से मैनेजमेंट नहीं कर सकता। यह पढ़ा न होने के बावजूद अगर इसके पास व्यवहारिक ज्ञान है तो यह कर लेगा मैनेजमेंट। ठीक उसी प्रकार अगर कोई व्यक्ति संगीत के सारे राग, सारे ग म प ध नि सा, ठीक है, सब जानता हो, फिर भी वह अच्छा गायक नहीं बन सकता, क्योंकि उसके लिए उसको वाद्य यंत्र बजाना भी आना चाहिए, उसको पता होना चाहिए कि कौन से मतलब ताल पर किस प्रकार गाना है, ठीक है, उसका रिदम किस प्रकार होना चाहिए, यह सब व्यवहारिक ज्ञान पर निर्भर करता है, ठीक है। आगे देखते हैं परिणाममुखी पहुंच। परिणाममुखी पहुंच प्रबंधन का संबंध है उद्देश्य की पूर्ति के साथ। अब देखो कोई भी प्रबंधन कैसे होगा, ठीक, कैसे होगा, उद्देश्य की प्राप्ति के लिए। कला में भी जो प्रबंधन होता है उसमें परिणाममुखी पहुंच होती है, इसलिए इन अर्थों में इसकी पहुंच परिणाममुखी है। प्रबंधन को को यह तकनीकी बना, बनाना पड़ता है कि सब कार्य समय पर पूरे हो जाए, उत्पादन और विक्रय के लक्ष्य पूरे हो जाए, उत्पादन विक्रय के लक्ष्य पूरे हो जाए और जो धन लगाया गया है वह पूरी तरह से मिल जाए। देखो क्या है, अब कोई व्यक्ति प्रबंधन कर रहा है, ठीक है, मैनेजमेंट कर रहा है, उसने फैक्ट्री खोली है, ठीक है, सीएमबी नाम की फैक्ट्री खोली, ठीक है ना। अब इस सीएमबी में उसने पैसा लगाया, उसका प्रोडक्शन हुआ, अब वो देखेगा कि क्या मैंने 500 करोड़ लगाए थे तो क्या मेरे 500 करोड़ निकले, ठीक है, जितना प्रोडक्शन हुआ उतना प्रोडक्शन बिका, सेल हुआ, ठीक है, यह सब चीज देखना पड़ेगा। मतलब उसका मेन उद्देश्य क्या है, सबसे बड़ी चीज प्रबंधन करने का मेन उद्देश्य क्या होता है। पहली क्लास से बताते आ रहा हूं कि प्रबंधन करने का मुख्य उद्देश्य होता है क्या, परिणाम प्राप्त करना, रिजल्ट प्राप्त करना। और रिजल्ट क्या होगा, नेगेटिव या पॉजिटिव। लेकिन लेकिन एक अच्छा प्रबंधन पॉजिटिव रिजल्ट के लिए ही किया जाता है। यदि आपका रिजल्ट खराब है मतलब आपका मैनेजमेंट कहीं ना कहीं कमजोर हुआ है, ठीक है। लगातार अभ्यास, इसको समझाने की मुझे नहीं लगता कि जरूरत है करके आपको कि देखो मैं फिर भी समझा देता हूं आपको। मैं एक कलाकार की तरह प्रबंधन हमेशा उच्च से उच्च लक्ष्य प्राप्त करने की कोशिश करता है ताकि उच्चतम संपूर्णता प्राप्त की जा सके। यह निपुणता और प्रभाव लगातार अभ्यास से प्राप्त कर सकते हैं। एक अनुभवी प्रबंधक न केवल कारोबारी को बदलती हुई अवस्था के अनुसार ढालता है बल्कि वातावरण को भी बदलता है। उसी समय तक उसे अच्छा प्रबंधक नहीं मान सकते जब तक वह निर्णय करने व अगुवाई करने का वह लगातार अभ्यास ना करे। अब मान लो, देखो सिंपल सी बात है, इसमें एक जो मैनेजर होता है ना वो डायरेक्टली मैनेजर नहीं बनता, वह पहले सुपरवाइजर, ठीक है, उसके बाद सीनियर सुपरवाइजर, इंजीनियर बनते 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 वो मैनेजर तक पहुंचता है। क्यों? क्योंकि उसको निरंतर अभ्यास होता है उस चीज के बारे में, उसको अनुभव आता है, एक्सपीरियंस आता है, ठीक है। जब उसको एक्सपीरियंस आएगा तभी वह एक अपने उच्चतम संपूर्णता का लक्ष्य, अपना जो मेन उद्देश्य है उसको प्राप्त कर सकता है। नौ सीखी इंसान को मैनेजर बना दो, वो कंपनी कभी नहीं संभाल पाएगा। उसके पास अनुभव होते हैं। कभी भी मैनेजर के लिए पोस्ट के लिए फॉर्म निकलते तो पूछते हैं पांच साल का एक्सपीरियंस, दस साल का एक्सपीरियंस, क्यों? क्योंकि वह एक लगातार अभ्यास के दौर से गुजरा हुआ व्यक्ति होता है, वह लगातार अभ्यास किया हुआ व्यक्ति होता है, इसलिए उस व्यक्ति को अनुभव मांगा जाता है, ठीक है। यहां तक समझे? चलो आगे बढ़ते हैं। सृजनता, देखो अब देखो मान लो प्रबंधन कला है, सृजनता होना जरूरी है। आपके अंदर मान लो अंदर से कोई चित्रकारी की कला है, जब तक उस कला को आप पेपर पर या बोर्ड पर निकालकर उसको प्रॉपर तरीके से सृजन या निर्मित नहीं करोगे तब तक आपकी बेहतर चित्रकला नहीं की जाएगी। ठीक उसी प्रकार आप अपने प्रबंधन, जो अपने परिणाम, निरंतर अभ्यास, आपका व्यवहार, आपके जो व्यक्तिगत गुण है, इन सब चीजों को एक करके एक बेहतर प्रबंधन नहीं प्रदान करोगे तब तक आपका प्रबंधन प्रॉपर तरीके से नहीं हो पाएगा, ठीक है। हर कला में रचनात्मकता अंश होता है, इस प्रकार प्रबंधन एक बड़ी रचनात्मक कला है। यह एक कला है जिसमें दूसरों को उत्साहित करके उनके कार्यों में तालमेल पैदा करके उनसे काम करवाया जाता है। पुराने समय में इस पर अधिक बल देते थे। जब यह अनुभव किया जाता है कि प्रबंधन के हुनर को कानूनों में नहीं बांधा जा सकता है और नहीं बताया जा सकता है, पर समय बीतने के साथ साथ यह अनुभव किया गया कि प्रबंधन के सिद्धांत नियमबद्ध किए जा सकते हैं और बताए जा सकते हैं। इसके बाद से ही प्रबंधन को विज्ञान माना जाने लगा। पहले क्या था कि प्रबंधन क्या मानते थे पहले कि नहीं, प्रबंधन क्या है कि लोगों को, लोगों से काम निकलवाना, उनके बीच में तालमेल बनाना, ठीक है, यही मान, मानते थे। वो मानते थे कि प्रबंधन कोई बुक्स में नहीं आ सकता, आप उसकी कोई थ्योरी नहीं बना सकते, ठीक है। फिर धीरे धीरे समय बीतते गया और उसकी थ्योरी आई। आज मैनेजमेंट के बहुत सारे कोर्सेज पड़े हुए हैं, ठीक है। जब से थ्योरी आई तब से मानने लगे कि प्रबंधन विज्ञान है। कला को सीखा नहीं जाता, विज्ञान को सीखा जाता है। समझ लो, सिंपल सी बात है, कला को सीखा नहीं जाता। मैं फिर से बता रहा हूँ, जो कला होती है, ठीक है, कला को सीखा नहीं जाता, ठीक है ना, सीखा नहीं जाता, ठीक है। विज्ञान को सीखा जाता है, विज्ञान को सीखा जाता है, क्योंकि कला यह व्यक्ति के आंतरिक गुण से प्राप्त होती है, व्यक्ति के अंदर से प्राप्त होती है कला, ठीक है, विज्ञान नहीं। तब हमने जब से मैनेजमेंट को थियोरेटिकल फॉर्म में पढ़ना चालू किया, ठीक है, तब से हमने यह समझा कि प्रबंधन एक विज्ञान है। हमें यही देखना है कि क्या प्रबंधन कला है कि विज्ञान है, आज यही देखेंगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अब देखते हैं, हमने प्रबंधन को कला के रूप में समझा, अब हम देखेंगे प्रबंधन एक विज्ञान है कि नहीं है करके, ठीक है। यहाँ प्रबंध है, प्रबंध नहीं, ठीक है ना। प्रबंध एक विज्ञान है, ठीक कर लेना, प्रबंध एक विज्ञान है। विज्ञान का शब्दार्थ है ज्ञान। यह मानव द्वारा प्रयोग और निरीक्षण द्वारा प्राप्त किया गया व्यवस्थित ज्ञान संग्रह है। मैंने पहले ही कहा था कि जिसमें जो तर्क की कसौटी पर खरा उतरे, जिसका प्रयोग द्वारा निरीक्षण हो। अब तर्क की कसौटी पर खरा मतलब क्या? जिसका हम परीक्षण निरीक्षण करें, वही विज्ञान है। इसकी जाँच की जा सकती है। कला और विज्ञान में मुख्य अंतर यही है कि कला में यह जाना जाता है कि प्रयोग कैसे करना है, जबकि विज्ञान में यह देखा जाता है कि क्यों करना है। समझे? कला आपके अंदर है, कला देखो, कला आपके अंदर है, आपको यही देखना है कि इसको कैसे करना है, है कि नहीं है। आपको चित्रकला मान लो या प्रबंधन करने की कला आपके अंदर है, बस आपको उसको बाहर निकालना है और यह देखना है कि इसको कैसे कर सकते हैं। लेकिन विज्ञान में यह देखा जाता है कि इसको करेंगे क्यों। जब यह आता है प्रश्न क्यों, ठीक है, जब आता है ना कि प्रयोग कैसे करना है, क्यों करना है प्रयोग, इसी को कहते हैं विज्ञान। केंज नाम ध्यान रखना, ठीक है ना। केंज के शब्दों में विज्ञान यह व्यवस्थित संग्रह है जिसके साथ कारण और प्रभाव में संबंध स्थापित होता है। देखो, विज्ञान जहां भी आएगा वहां क्यों, कब, कैसे, मतलब कारण और प्रभाव दोनों आएँगे। जहां विज्ञान आएगा जहां भी विज्ञान आए वहां पर कारण और प्रभाव दोनों आएंगे। यह किसने कहा था? केन्ज ने कहा था कि विज्ञान की प्रबंधन एक विज्ञान है और वह विज्ञान वैसा विज्ञान है जिसमें कारण और प्रभाव के दोनों के बीच में संबंध स्थापित होता है। यह किसने कहा? केन्ज ने कहा था। आगे बढ़ते हैं। विज्ञान के मुख्य लक्षण नीचे है। अब विज्ञान क्या है? जैसे मैंने कला पहले बताया, अब विज्ञान देखते हैं। व्यवस्थित ज्ञान का एक संग्रह है जो निरीक्षण के लिए वैज्ञानिक आधार प्रयोग में लाता है। लाते हैं कि नहीं लाते? देखो आप बड़े स्टूडेंट हो, ठीक है, मानता हूं कि इसमें से कुछ बच्चे ऐसे हैं जिनका साइंस बैकग्राउंड नहीं है, लेकिन दसवीं में साइंस पढ़े हैं, ठीक है, दसवीं में साइंस पढ़े हैं, दसवीं तक पढ़ते आ रहे हैं, तो इसलिए इस चीजें समझने में कोई दिक्कत जाएगी नहीं। ठीक, क्यों नहीं जाएगी? देखो विज्ञान क्या है? व्यवस्थित ज्ञान का संग्रह है जो निरीक्षण के लिए वैज्ञानिक आधार प्रयोग में लाता है। हम विज्ञान में क्या करते हैं? निरीक्षण करते हैं कि निरीक्षण कैसा, निरीक्षण कैसे करें, फिजिक्स में या विज्ञान में निरीक्षण कैसे करें। मान लो कि नमक पानी में घुला, क्यों घुला? हमें जांच करना है क्यों घुला। ठीक, मिट्टी पानी में घुली नहीं, क्यों नहीं घुली? यह होता है विज्ञान। दूसरी चीज, सिद्धांत लगातार निरीक्षण के आधार पर विकसित होते हैं, होते हैं कि नहीं होते? ठीक है, आइंस्टाइन ने सिद्धांत दिया, ठीक है, बोस ने दिया, आइंस्टाइन का फिर आगे चल के भविष्य में, जैसे मान लो black hole theory, black hole theory की पहले अवधारणा कुछ अलग थी, ठीक है, फिर दूसरे वैज्ञानिक अलग दी, ऐसे करते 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 स्टीफन हॉकिंस तक आते आते थ्योरी की अवधारणा कुछ अलग हो गई। मतलब क्या, लगातार निरीक्षण उसमें प्रयोग करते करते वह नए नए सिद्धांत देते जाता है। और यह सिद्धांत कैसे होते हैं? विश्वव्यापी होते हैं। न्यूटन का सिद्धांत ऐसा जरूरी है कि न्यूटन का सिद्धांत अमेरिका में, यूरोप में हो, जर्मनी में हो, ऐसा है क्या? नहीं, सर्वव्यापी है, सर्ववैश्विक है। भारत में भी वही है, गुरुत्वाकर्षण का नियम भारत में लग रहा है, अमेरिका में लग रहा है, ठीक है। तीसरी चीज, सिद्धांत अलग अलग तत्वों में कारण और प्रभाव का रिश्ता जोड़ते हैं। मैंने पहले ही कहा था विज्ञान क्या है, कारण और प्रभाव के बीच संबंध स्थापित करना, ठीक है। पांचवा क्या बोल रहा है, वैज्ञानिक सिद्धांत की सार्थकता की पड़ताल कर सकते हैं। हाँ, यह समझो, मान लो कि कोई व्यक्ति ने एक प्रयोग किया, उसने कहा कि ये अमुक अमुक चीज से ऐसा ऐसा हो रहा है, लेकिन हम कैसे माने? हम उसका क्या कर सकते हैं, सार्थकता स्थापित कर सकते हैं, उसका प्रूफ, उसको प्रूफ करेंगे पहले कि सच में हो रहा है कि नहीं हो रहा है। मतलब क्या, इसमें हम प्रूफ करते हैं, जो भी घटना घटी है उसका आधार ढूंढते हैं कि ये सच में घटी है कि नहीं घटी है, और घटने के पीछे का कारण क्या है, ठीक है, यही विज्ञान है। अब देखते हैं व्यवस्थित ज्ञान का संग्रह। पांचों पॉइंट का समझना है। व्यवस्थित ज्ञान का संग्रह मतलब क्या?
ठीक है, प्रबंधन को एक विज्ञान माना गया है, प्रबंधन कला भी है। क्वेश्चन आए कि निम्न में से प्रबंधन क्या है? कला, विज्ञान, कला एवं विज्ञान, इनमें से कुछ भी नहीं। तो वहाँ पर क्या आएगा? कला एवं विज्ञान, क्योंकि प्रबंधन एक दृष्टि से कला भी है, लेकिन नवीन अवधारणा के अकॉर्डिंग प्रबंधन एक विज्ञान भी है। मतलब क्या? प्रबंधन कला और विज्ञान दोनों का मिश्रित रूप है, सिंपल सी बात। ठीक है, प्रबंधन को एक विज्ञान माना जाता है क्योंकि क्या है, यह एक व्यवस्थित ज्ञान का संग्रह है। ठीक है, जो लंबे समय में अभ्यास, विचार और दार्शनिकों के अनुभव के आधार पर बना है। प्रबंधन के सिद्धांत निरीक्षण के लिए वैज्ञानिक ढंगों का प्रयोग करते हैं। वैज्ञानिक प्रबंधन के पिता, इसको अंडरलाइन कर लेना, फ्रेडरिक डब्ल्यू टेलर ने नियोजन, संगठन, स्टाफिंग, अभिप्रेरणा आदि के अध्ययन हेतु विज्ञान तकनीक का प्रयोग किया है। <coughs> सॉरी, देखो क्या, किसने? फ्रेडरिक डब्ल्यू टेलर, ध्यान देना किसकी बात कर रहा हूं मैं, वैज्ञानिक प्रबंधन के पिता किसे कहते हैं, ये क्वेश्चन आ सकता है। वैज्ञानिक प्रबंधन के पिता फ्रेडरिक डब्ल्यू टेलर को कहते हैं। और इन्होंने नियोजन करना, नियोजन मतलब प्लानिंग होता है, संगठन करना, ऑर्गेनाइज करना, स्टाफिंग, अभिप्रेरणा, यह आदि सभी चीजों का अध्ययन वैज्ञानिक तकनीक का प्रयोग करके किया है। क्वेश्चन पूछ सकता है कि नियोजन का अध्ययन वैज्ञानिक तकनीक का प्रयोग करके सबसे पहले किसने किया था? फ्रेडरिक डब्ल्यू टेलर ने किया था। संगठन का पूछ सकता है, स्टाफिंग का पूछ सकता है, अभिप्रेरणा का पूछ सकता है। ठीक है, किसका नाम था? फ्रेडरिक डब्ल्यू टेलर, जो वैज्ञानिक प्रबंधन के पिता है। ठीक है, दूसरा, लगातार निरीक्षण करते कि नहीं करते? प्रबंधन के संबंध में प्रबंधन के सिद्धांत लगातार निरीक्षण से विकसित हुए हैं। प्रबंधन का ज्ञान अनेक सिद्धांतकारों और अभ्यासिकाओं के वर्षों तक किए गए लगातार कठिन प्रयत्नों से प्राप्त हुआ है। मतलब क्या, प्रबंधन कैसे आया बोलते हैं कि एक लगातार वर्षों से कोई मतलब सिद्धांतकार और अभ्यास कंटिन्यू कर रहे थे, उसके बाद हमें पता लगा कि प्रबंधन इस प्रकार से किया जाता है करके। ठीक है, विश्वव्यापी प्रयोग, वैज्ञानिक सिद्धांत मुख्य सच्चाई से बने हैं और इनका प्रयोग हर समय और हर व्यवस्था में हो सकता है, अर्थात इनका प्रयोग विश्वव्यापी है। कुछ प्रबंधन के कुछ मुख्य नियम है जिनका प्रयोग हर जगह हो सकता है। टेलर के शब्दों में प्रबंधन के मूल सिद्धांत होते हैं जिनका प्रयोग विश्वव्यापी है। इनमें साधारण व्यक्ति, मानवीय कार्यों से लेकर बड़े कॉर्पोरेशन तक कार्य शामिल है। प्रबंधन के प्रयोग विश्वव्यापी है। कैसे? मैनेजमेंट जो अमेरिका में होता होगा वैसे ही यहाँ पर है। हाँ, थोड़ा बहुत फर्क हो सकता है, ठीक है, थोड़ा बहुत फर्क हो सकता है, लेकिन प्रबंधन के जो प्रयोग होता है, जिसको जिस प्रकार से प्रयोग में लाते हैं, वह विश्वव्यापी है, हर जगह एक प्रकार से ही होता है। ठीक।
फिर आता है कारण और प्रभाव का संबंध। वैज्ञानिक सिद्धांत विभिन्न तत्वों में कारण और प्रभाव का संबंध स्थापित करते हैं। वैज्ञानिक सिद्धांत भी कारण है, कारण और भाव का संबंध स्थापित करते हैं। उदाहरण के तौर पर घटिया प्लांट का खाका तथा नियोजन कम उत्पादकता, मतलब देखो सिंपल सी बात है, कारण और प्रभाव। अगर आपका प्लांट घटिया है तो आपको प्रभाव बिल्कुल क्या मिलेगा, आपका प्लांट और नियोजन, ये दोनों कारण है प्रबंधन के। प्लांट में नियोजन, स्टाफिंग, आपका प्रबंधन खराब है, आपका प्रोडक्शन खराब। मैंने पहले ही कहा था सबसे पहले बात कि आपके अगर प्रोडक्शन में नकारात्मकता आ रही है तो आपका मैनेजमेंट खराब है। तो कारण और प्रभाव दोनों का संबंध स्थापित किया कि नहीं किया? आप, आप कारण क्या, कारण क्या हुआ, प्रबंधन खराब हुआ, प्रभाव क्या निकला, उत्पादन में कमी। समझे? आगे देखते, प्रमाणिकता और भविष्यवाणी। केवल ज्ञान या तथ्य संग्रह ही विज्ञान नहीं, इस प्रकार प्राप्त किए गए ज्ञान की जब पड़ताल किया जाए तब विज्ञान बनता है। मतलब ज्ञान ही विज्ञान नहीं होता, जब वह तर्क की कसौटी पर खड़ा होता है तब विज्ञान बनता है। बता चुका हूँ। प्रबंधन के सिद्धांतों को भी उनकी प्रामाणिकता के लिए परखा जा सकता है। प्रबंधन के सिद्धांतों की परख की गई और यह प्रमाणित सिद्ध हुए। उदाहरण के तौर पर एक मालिक के अधीन कर्मचारी उनसे बढ़िया काम करते हैं जो कि बहुत से मालिकों के अधीन कार्य करते हैं। आज्ञा में एकता का सिद्धांत प्रबंधन के सिद्धांत को आगे ला जाता है। इस प्रकार कारण और प्रभाव को रिश्ता ढूँढने के साथ भविष्य में होने वाली घटनाओं के आधार ढूंढता होता है। ठीक है, आगे देखते हैं प्रबंध की बतौर विज्ञान सीमाएँ या प्रबंध एक अनिश्चित या सामाजिक विज्ञान। अब अलग आया, अब क्या बोल रहा है, प्रबंधन क्या है, सामाजिक विज्ञान है। देखो पहले मैंने कला बताया, फिर विज्ञान, अब सामाजिक विज्ञान। सामाजिक विज्ञान छठवीं सातवीं आठवीं वाला नहीं, सामाजिक विज्ञान मतलब क्या, समाज का लाभ जिसमें हो वह विज्ञान जो समाज के काम आए उसको कहते हैं सामाजिक विज्ञान। जिसमें समाज की बातें आती हो उसे कहते हैं सामाजिक विज्ञान। ठीक है, ऊपर दिए गए विचार से स्पष्ट होता है कि प्रबंधक विज्ञान है। इस पर इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि इतना निश्चित विज्ञान नहीं है। प्रबंधन के सिद्धांतों को मूल सच्चाई को नहीं माना जा सकता। कई बार हो सकता है कि वह फल प्राप्त न हो जिसकी इच्छा की गई। प्रबंधकों को विज्ञान की अनिश्चितता का मुख्य कारण यह है कि इस संबंध मनुष्य के साथ है, इनका व्यवहार सदा एक जैसा नहीं रहेगा। इस प्रकार हम नहीं कह सकते कि प्रबंधन एक कोमल और व्यवहारिक विज्ञान है और यह राजनीतिक विज्ञान है या सामाजिक शास्त्र की तरह सामाजिक विज्ञान। ठीक है, अब देखो हर एक चीज की सीमा है। इन्होंने विज्ञान की सीमा बताई कि प्रबंधन विज्ञान में नहीं हो सकता, प्रॉपरली नहीं, मतलब पूरी तरीके से नहीं। मैंने आपको पहले बताया कि ना पूरी तरह से विज्ञान है ना पूरी तरह से कला है। हर एक चीज की समस्या मतलब ये सीमाएँ होती है, इसलिए ये मिला जुला रूप है, कला विज्ञान का मिला जुला रूप है। मतलब क्या है, सामाजिक विज्ञान। या क्वेश्चन में आए प्रबंधन कला है, अगर उसमें ये चीजें नहीं रहेंगी सामाजिक विज्ञान विज्ञान तब मान सकते हो, लेकिन आपको तीनों दी है तो आप सामाजिक विज्ञान लगाइए फिर। ठीक है, आप क्या लगाओगे फिर, सामाजिक विज्ञान लगाओगे।
ठीक है, प्रबंधन के शुद्ध विज्ञान न होने के कारण, क्यों? इसमें केवल मूल सच्चाई नहीं होती, प्रबंधन में केवल मूल सच्चाई नहीं होती, ठीक है। प्रबंधन के सिद्धांतों की परिभाषा एक जैसी व्यापक नहीं होती, जबकि विज्ञान की एक जैसी रहती है, ठीक है। मनुष्य व्यवहार में विज्ञान के बारे में सदा निश्चय के साथ नहीं कर सकते, नहीं कहा जा सकता। प्रबंधन में समीक्षाओं के बारे में हमेशा अनिश्चितता होती है, ठीक है। अब क्या बोलता है, प्रबंधन एक विज्ञान भी है और एक कला भी है। मैंने देखो पहले बताया प्रबंधन क्या है, एक विज्ञान भी है और एक कला भी है। अभी हमने पढ़ा कि प्रबंधन में कला और विज्ञान दोनों के तत्व है, इसलिए इसे शुद्ध विज्ञान या शुद्ध कला नहीं कर सकते। इसका कारण यह है कि विज्ञान और कला एक दूसरे के पूरक है। जैसा कि को, कोमा ने कहा कि विज्ञान की विज्ञान ही कला और कला को ही विज्ञान की जरूरत है, दोनों एक दूसरे के पूरक है। समीक्षा यह है कि प्रबंधन की कला या विज्ञान के बीच कोई रेखा नहीं खींच सकते, ठीक है। इसलिए कह सकते हैं कि प्रबंधन ही कला और विज्ञान दोनों का सम्मिश्रित रूप है, ठीक है। कैसे लगी आज की क्लास? ठीक है, आगे फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ इसके आगे के पार्ट को लेकर, ठीक है। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। और आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और लाइक कीजिए, ठीक है, क्योंकि आपका सहयोग ही मुझे अगले वाले वीडियो के लिए प्रेरित करता है। तब तक के लिए धन्यवाद।